YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
देख रहे हैं Khabrain Abhi Tak. विदेश मंत्री सुषमा स्वराज तीन मध्य एशियाई देशों के लिए आज रवाना होंगी। उनकी चार दिवसीय इस यात्रा का मकसद क्षेत्र में भारत की पहुँच को बढ़ाना है। विदेश मंत्रालय ने बुधवार को ये जानकारी दी। मंत्रालय की ओर से जारी विज्ञप्ति में कहा गया कि स्वराज 2-3 अगस्त को कजाकिस्तान, 3-4 अगस्त को किर्गिस्तान और 4-5 अगस्त को उज्बेकिस्तान में होंगी। विदेश मंत्री के तौर पर यह उनकी इन देशों की पहली यात्रा है। सूत्रों के मुताबिक भारत का इन देशों के साथ संबंध नया आकार ले रहा है। केंद्र सरकार इन देशों के साथ विस्तारित पड़ोसी देश के नाते रणनीतिक महत्व को रेखांकित कर रही है। एनडीए सरकार के दौरान इन देशों से शीर्ष स्तर पर संवाद लगातार बढ़ा है। भारत का मानना है कि इस क्षेत्र में परस्पर भागीदारी बढ़ाने की असीम संभावना है। उभरती हुई शक्ति के तौर पर भारत इन देशों के साथ मिलकर वैश्विक मुद्दों पर अपनी उपस्थिति प्रभावित तरीके से दर्ज कराना चाहता है। विदेश यात्रा के दौरान परस्पर लाभ के मुद्दों के अलावा विश्व के ज्वलंत मुद्दों पर भी विदेश मंत्री का संबंधित देशों के राजनीतिक नेतृत्व से संवाद होगा। सुषमा स्वराज अपने आत्मीय अंदाज से वहाँ मौजूद भारतीय समुदाय के लोगों से भी रूबरू होंगी। तो आपको बता दें, चार दिवसीय विदेश दौरे पर हैं विदेश मंत्री सुषमा स्वराज और तीन मध्य एशियाई देशों में वो जाएँगी, जिनमें कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और साथ ही उज्बेकिस्तान है, जहाँ पर वो यात्रा करेंगी। 4-5 अगस्त को उज्बेकिस्तान वहाँ पर पहुंचेगी और साथ ही यहाँ पर मानना है केंद्र सरकार का कि कहीं ना कहीं इन देशों के साथ असीम तरीके से संवाद को बढ़ाना भारत, जो कि एक बढ़ती हुई ताकत है, उसके लिए उचित माना जा रहा है। और साथ ही आपको बता दें कि यहाँ पर ज्वलंत मुद्दों पर भी संवाद होगा और उसके साथ ही जो यहाँ पर भारतीय मौजूद है इन तीन देशों में, उनके साथ भी आत्मीय तौर पर सुषमा स्वराज बातचीत करेंगी। साथ ही आपको बताते चलें कि सुषमा स्वराज जो कि विदेश मंत्री हैं, उनका भारत की तरफ से विदेश मंत्री होने के नाते इन तीन देशों का ये पहला दौरा रहने वाला है, जहाँ पर वो संबोधित करेंगी, लोगों के साथ बातचीत करेगी और तीनों देशों के साथ जो संबंध है वो यहाँ पर सुधारे जाएँगे।